टीवी इंडस्ट्री का लेटेस कपल सारा इन दिनों चर्चा में बना हुआ है। कभी दोनों के ब्रेक अप की रूमर्स आती हैं तो कभी इनकी रोमेंटिक तस्वीरें वाइरल हो जाती हैं। ऐसे में फैंस काफी कन्फ्यूजड हैं कि आकिर हो गया रहा है। क्या ये दोनों अभी भी साथ हैं या इनकी राहें जुदा हो चुकी हैं। ऐसे में अब राकेस और समिता ने अपने फैंस को अपने रिस्ते पर क्लारिटी दे दी है। अब इन दोनों ने साफ कर दिया है कि दोनों का ब्रेक अप हो गया है। आपको बता दें कि समिता सिट्य और आकेस वापट का कनेक्शन बिग बॉस OTT से सुरू हुआ था जहां वो पहली बार मिले सो में उनके बीच नजदी किया दिखी और दोनों को प्यार हो गया बाहराने के बाद भी वो कई इवेंट्स और पार्टियों में साथ दिखते थे लेकिन पिछले कुछ समय से उनके बीच अनबन की खबरें आ रही थी हालंकि बीच में उनके बीच सुलह भी हो गई थी लेकिन वो फिर अलग हो गए अब समिता और राकेस ने ब्रेक अप का एलान कर दिया है दोनोंने सोचल मीडिया पर पोस्ट लिख कर ये जानकारी दी है समिता ने बताया कि वो और राकेस अब रिलेसिंसिप में नहीं है समिता ने अपनी इंस्टाइ स्टोरी पर लिखा मुझे लगता है यह साफ करना जरूरी है राकेश और मैं अब साथ नहीं है कुछ समय से नहीं है लेकिन यह म्यूजिक वीडियो उन सभी खुबसुरत फैंस के लिए है जिन्होंने हमें इतना प्यार और सपोर्ट दिया अपना प्यार यूँ ही हम पर बरसाते रहे यही पॉजिटिविटी है आप सभी का प्यार और आभार समिता से टी के बाद राकेश बापट ने भी इंस्टाइ स्टोरी सेयर कर अपने ब्रेक अप के बारे में बताया उन्होंने लिखा मैं आपके साथ सेयर करना चाहता हूँ कि अब समिता और मैं साथ नहीं है किस्मत ने हमें बहुत ही असमाने परस्थितियों में मिलाया इतने प्यार और सपोर्ट के लिए बहुत-बहुत सुक्रिया सारा फैमिडी साथी राकेश बापट ने कहा कि एक प्राइवेट परसन होने के नाते मैं है सार्वजनिक तोर पर एलान नहीं करना चाहता था कि हम अलग हो गए हलंकि मुझे महसूस हुआ कि अपने फैंस को इसकी जानकारी देनी चाहिए मुझे इस बात का ध्यान है कि इससे आपका दिल तूड जाएगा लेकिन उमीद है आप अलग होने के बावजूत प्यार बरसाते रहेंगे आपके सपोर्ट के लिए सुक्रिया ये म्यूजिक वीडियो आप सभी को समर्पित है वैसे इस स्टोरी पर आपकी क्या राया है हमें कमेंट के माध्यन से जरूर बताएं साथ ये अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजे और इस तरह की वीडियोस लगातार पाने के लिए बेल आइकोन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें